आज के इस वीडियो में जानेंगे Yono SBI से new ATM debit card को कैसे Activate करते हैं और एक न्यू पिन कैसे सेट करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Yono SBI को ओपन करेंगे। और इसे लॉगिन कर लेंगे। कार्ड्स में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, माई डेबिट कार्ड्स इस पर क्लिक करेंगे। आपके अकाउंट से जो भी कार्ड लिंक रहेगा यहाँ पे शो हो जाएगा, उसका यहाँ पे डिटेल्स पूरा शो हो जाएगा। सबसे पहले न्यू कार्ड को Activate कर लेंगे, नीचे Activate कार्ड पे क्लिक करेंगे। Did you receive the debit card, क्या आपको debit card प्राप्त हुआ है, तो इसको यस कर लेंगे। यहाँ पे अपने न्यू debit card का 16 डिजिट का कार्ड नंबर इंटर करेंगे और इसको नेक्स्ट कर लेंगे। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक वन टाइम पासवर्ड आ जाएगा और उसको यहाँ पे इंटर करेंगे और इसको सबमिट कर लेंगे। और यहाँ पे आ जाएगा successful, your card has been activated. अब आपका कार्ड जो है सक्सेसफुली Activate हो गया है। चलिए ATM pin को सेट कर लेते हैं, इसको बैक कर लेंगे। अगेन कार्ड्स में जाएंगे, माई डेबिट कार्ड्स, नीचे सेट रीसेट ATM pin, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे 4 डिजिट का कोई भी पिन सेट कर लेंगे अपने हिसाब से, जो भी पिन आप सेट करना चाहते हैं। दोनों में सेम पिन को इंटर करेंगे। चलिए हम इंटर कर लेते हैं और इसको नेक्स्ट कर लेंगे। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक वन टाइम पासवर्ड आ जाएगा और उसको यहाँ पे इंटर करेंगे और इसको सबमिट कर लेंगे। यहाँ पे शो हो जाएगा successful, your ATM pin for card number इतना हैज बीन सक्सेसफुली जनरेटेड। अब आपका ATM pin जो है सक्सेसफुली जनरेट हो गया है। नीचे यहाँ पे दिया हुआ है कि in case of newly issued card the ATM pin generated through YONO can be use for the first time on SBI ATM only. ये बता रहा है कि नए जारी किए गए ATM कार्ड के मामले में Yono SBI से जनरेटेड ATM pin का इस्तेमाल पहली बार केवल SBI ATM पे किया जा सकता है। इसके बाद आप अदर ATM पे ट्रांजैक्शंस के लिए ATM का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप नए ATM कार्ड का पिन आप Yono SBI से जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.